Okay guys, uh, let's start the today's session. So guys, I would like to welcome you all in today's uh, session conducted by Bull Bell Academy. My name is Heidi J और आज का हम लोग अपना webinar वीकली Analysis का स्टार्ट करेंगे और एक छोटी सी स्ट्रेटेजी भी आज आपको एक और बताऊंगा मैं आप लोगों को। अगर उससे पहले, क्योंकि राजेश सर कभी हम लोग दोबारा बैठेंगे तो मल्टी टाइम फ्रेम Analysis करेंगे, क्योंकि ये इन डेप्थ कॉन्सेप्ट है और लोगों को बोरियत होने लगती है, ठीक है। तो अपन कभी और समय निकाल के मल्टी टाइम फ्रेम Analysis करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को वीकली Analysis बताऊंगा, कहाँ कहाँ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज हैं वो बताऊंगा मैं आपको, और उसके बाद एक छोटी सी स्ट्रेटेजी भी आपको बताऊंगा कि कैसे काम करना है। तो राजेश सर, आपने लास्ट टाइम वो चेक किया था, पिवट पॉइंट वाली स्ट्रेटेजी बताई थी मैंने।
हाँ सर चेक किया था आज ही चेक किया था आज ही मतलब प्रॉफिट में आए।
हाँ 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 हाँ।
आज भी देखा मैंने। ऑलरेडी इंस्टॉल है और मैं इसे देख रहा हूँ।
हम्म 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 हम्म, हम्म।
कैमरिला की बात कर रहे हैं ना आप?
हाँ जी, कैमरेला वाले, कैमरेला वाली।
कैमरिला की बात कर हाँ हाँ। नहीं, आ- आज उसका पॉजिटिव रिजल्ट मिला।
हम्म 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 हम्म। उसमें आया था, बीस बीस पिप मिले थे उसके अंदर।
मतलब पिछले हाँ पिछले दिन भी मिला था।
हाँ। हम्म
हाँ पिछले दिन भी मैंने देखा था आज जीबीपी में जो मिला वो आज मिला वो वो मैंने बुक कर लिया।
हम्म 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 हम्म, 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 हम्म। चलो तो
कम से कम 200 पिप मिलता है मतलब ट्वेंटी पिप आपको मिल सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। वो क्योंकि इंट्राडे स्ट्रेटेजी है।
सर अ, हम webinar में मिले थे।
हाँ हाँ।
हम अ, गोवा में मिले थे तो आप एमएसडी में भी कुछ अ, अच्छा बताने वाले थे।
एमएससीडी के ऊपर।
हाँ आपने बोला था कि एमएसडी की भी आपको बताने वाला था।
अच्छा, एमएससीडी तो मैंने वर्ड यूज नहीं किया सर गोवा में।
ना मैकडी बोले थे सर आप।
अच्छा बोले थे क्या, याद नहीं है फिर सर मेरे को कुछ अभी।
हम्म, कोई कोई बात नहीं कोई बात
चलो कोई नहीं, जब आएगा तब बता दूंगा, याद है ना, कोई दिक्कत नहीं है।
ओके ओके सर।
क्योंकि मेरे को एक स्ट्रेटेजी थी जो विपिन पटेल जी ने अभी याद दिलाई है, है ना, तो <clears throat> वो मैं जरूर बताऊंगा विपिन जी, उसके लिए भी नेक्स्ट टाइम रखेंगे, नेक्स्ट टाइम बता दूंगा। लेकिन आज एक और स्ट्रेटेजी है वो भी बहुत बढ़िया है, जिसकी मैं सोच रहा था वो भी काफी टाइम से पेंडिंग चल रही थी, तो वो भी बताऊंगा आपको। थैंक्स वत्सल। वत्सल यूज कर रहा है कैमरेला को, तो उसको अच्छे प्रॉफिट्स हुए हैं। तो वत्सल ठाकुर जी हमारे राजेश जी के, ठक्कर जी के बच्चे हैं और उन्होंने अच्छा प्रॉफिट वो लोग अर्न कर रहे हैं, तो उन्होंने अभी कमेंट पे लिखा है। चलिए सबसे पहले हम करते हैं डॉलर इंडेक्स की Analysis. तो जैसे आप चार्ट देख रहे हैं, डॉलर इंडेक्स इस वक्त एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। जैसे ये इसका अपर रेजिस्टेंस हो गया, ये एक रेजिस्टेंस हो गया, ये सपोर्ट हो गया, और इस सपोर्ट के अंदर ये ट्रेड कर रहा है। तो दो घंटे के चार्ट के अंदर अगर मैं Analysis करूं तो ट्रेंड क्या है मेरे लिए, sideways trend, no trading zone के अंदर इस वक्त आपका डॉलर इंडेक्स है। अब इसको और थोड़ा क्लैरिटी के लिए मैं जाऊंगा डेली चार्ट पे कि डेली चार्ट क्या बोल।
डेली चार्ट में भी ये बाइंग प्रेशर बना रहा है, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, एक बाइंग प्रेशर बना रहा है। तो एक चीज क्लियर है कि जब तक ये 97.70 के नीचे बंद नहीं होता डॉलर इंडेक्स, तब तक इसके अंदर सेलिंग प्रेशर नहीं है। 97.90 के, अ, 97.70 के नीचे अगर दोस्तों बंद हुआ डॉलर इंडेक्स, तब ये नीचे कहीं आपका 96.50 डॉलर तक आ जाएगा। जब तक ये 97.70 के नीचे बंद नहीं होता तब तक इसके अंदर, अ, सेलिंग करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। ये ऊपर नीचे दोनों तरफ आपको घुमाता रहेगा। अगर ये ऊपर नीचे आपको घुमाया तो यूरो यूएसडी भी कहीं ना कहीं आपको दोनों तरफ आपको खेल खिलाएगा। ठीक है, 97.70 के नीचे अगर बंद हो जाता है तो अगला टारगेट इसका 96.50 डॉलर है। पहली बात। दूसरी बात, अब हम आ जाते हैं यूरो यूएसडी के ऊपर। रा-, राजेश सर, ये जो हायर हाई और हायर लो का कॉन्सेप्ट है, ये मैंने आपको इसके ऊपर कुछ काम कराया था क्या लास्ट क्लास के अंदर?
हाँ सर, वो, थोड़ा बताया था।
क्या बताया था मैंने, कुछ याद अगर आप दिला सके मेरे को, क्योंकि एक चीज बतानी थी और मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ कि वो चीज मैंने आपको बताई या नहीं बताई।
नहीं नहीं, वो नहीं बताइए सर, मतलब रूटीन बातें होती है।
क्या नहीं बताई? हम्म।
हम्म।
नहीं, मैंने क्या बताया था इसके अंदर, कुछ याद हो तो आपको?
नहीं सर, स्पेशली नहीं बताया था कुछ।
अच्छा, तो दोस्तों ये डेली चार्ट है आपका यूरो यूएसडी का। तो बहुत पहले, क्योंकि राजेश सर से हमारी रेगुलर बात होती रहती है और मैं हर हफ्ते कुछ ना कुछ नए कॉन्सेप्ट्स के साथ आता रहता हूँ, तो मैंने एक क्लास के अंदर, webinar के अंदर मैंने कॉन्सेप्ट बताया था हायर हाई और हायर लो का। याद है राजेश सर?
हाँ सर।
ये बताया था कि अगर ऐसे वेव्स जा रही हैं इस तरीके से, तो ये आपका higher high higher low pattern है। This high is greater than this high and this high is greater than this high.
okay.
This low is greater than this low and this low is greater than this low. फिर मैंने आपको बताया था कि ये वाली जो वेव होती है अप ट्रेंड के अंदर, इसको हम बोलते हैं इंपल्सिव वेव। क्या बोलते हैं सर? इंपल्सिव वेव बोलते हैं, इंपल्सिव वेव।
इम्पल्सिव है।
ठीक है, ये वाली जो नीचे वाला पॉइंट आ रहा है इसको हम बोलते हैं करेक्टिव वेव, करेक्टिव वेव। फिर मैंने बताया था ये होता है इम्पल्सिव, ये करेक्टिव। तो इस तरीके से जब बाजार चलता है इसको हम बोलते हैं higher high higher low pattern. फिर मैंने बताया था कि अगर बाजार lower high lower low, lower high lower low, यानी this low is less than this low and this low is less than this low and this low is less than this low. This high is lesser than this high and this high is lesser than this high and this high is lesser than this high. यानी पुराने हाईज को बाजार तोड़ नहीं पा रहा है, लेकिन जब नीचे जा रहे हैं तो पुराने लोज को तोड़ता जा रहा है। ठीक है, तो उसको बोलेंगे lower high lower low pattern. क्या बोलेंगे?
Lower high lower low pattern.
Lower high lower low pattern. ठीक है, अब ये यूरो यूएसडी का चार्ट है और ये मैंने आपको लास्ट वीक भी बताया था कि ये देखो वीकली चार्ट पे भी किस लेवल पे इसने सपोर्ट लिया है। ठीक है, ये हम पहले ही लेवल डिस्कस कर चुके हैं, ये वाले लेवल डिस्कस कर चुके हैं हम पहले, और ये 800 पे ही इसने सपोर्ट लिया। अब हम आ जाते हैं इसके डेली चार्ट पे। अब हमें हायर हाई और हायर लो को हम लोग कैसे यूज करते हैं इसको आप समझो। कैसे समझ, देखो ये ए पॉइंट है, ये आपका बी पॉइंट है। ठीक है, ए से बी तक बाजार गया, इसको हमने बोला इंपल्सिव वेव। ये कराया था राजेश सर?
नहीं सर, ये नहीं करा था।
हाँ, तो ये है इंपल्सिव वेव। ठीक है ना। अब बी के आने के बाद जब ये नीचे ही कैंडल बनाया है बेरिश वाला, तो हमने ये मान लिया कि अब ये करेक्शन थोड़ा सा स्टार्ट हुआ है। अब मेरे को ये कैसे पता लगेगा कि बी से दो चीज हो सकती हैं। जब बाजार ऊपर से नीचे आ रहा होता है तो दो चीज पॉसिबिलिटी है, या तो ये करेक्शन है या ये रिवर्सल है। दो चीज हो सकती है राजेश सर, या तो छोटा सा करेक्शन है या पूरा ही रिवर्सल है।
Yes sir.
कैसे पता लगेगा कि करेक्शन है या रिवर्सल है? सोचो जरा दो मिनट, कैसे पता लगेगा दोस्तों ये करेक्शन है या रिवर्सल है? और कहीं भी किसी को कोई भी पॉइंट समझ में नहीं आए तो एकदम हैंड रेस कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। और राजेश सर आप अपने माइक को म्यूट मत करना, ठीक है ना, क्योंकि मेरे को डिस्कशन के लिए चाहिए बंदा।
Yes sir. सर करेक्शन आपने वो जीबीपी में दिखाया था कि जो तीन पाँच और आठ कैंडल बने
हम्म, अच्छा
और उसके बाद जो आए तो उसको रिवर्सल बोलते हैं।
ठीक है, ठीक है, वो रिवर्सल अलग है। ये मैं पूछ रहा हूँ कि ये हाई से नीचे बाजार आएगा तो ये कैसे पता लगेगा कि छोटा सा करेक्शन होके ये ऊपर भग जाएगा, ये बिल्कुल ही नीचे चला जाएगा? तो सिंपल सी बात है, इसमें ज्यादा मैथमेटिक्स नहीं है। अगर प्राइस इस लो को तोड़ देता है, प्रीवियस लो को, इसको हम बोल सकते हैं स्विंग लो।
यस।
क्या बोल सकते हैं? Swing low.
सुन लो।
इसको अगर तोड़ देता है बाजार तो हम ये कंफर्म हो जाएगा कि ये रिवर्सल है।
क्या है? रिवर्सल है, ठीक है।
सर।
अब करेक्शन कैसे आइडेंटिफाई होगा उसको समझ लेते हैं। इसको मैं फिर मार्क कर देता हूँ, ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है। अब मैं क्या निकाल रहा हूँ उनका, ए का मैं लूँगा लो, लो वैल्यू, हाई की बी की मैं लूँगा हाई वैल्यू। अरविंद कुमार जी, मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ सर, आपने हैंड रेज किया है।
Hello Sir समझ नहीं आ रहा था ये।
Hello, yes sir.
सर ए से बी समझ में नहीं आ रहा है।
ए से बी ये आपको इसलिए समझ में नहीं आ रहा क्योंकि आपने सारे शायद webinar हमारे अटेंड नहीं किए। मैंने कॉन्सेप्ट बताया था हायर हाई हायर लो का, हायर हाई हायर लो। इसमें क्या होता है, प्राइजेस नीचे से ऊपर जाते हैं, ठीक है। एक मिनट मैं आपको दोबारा बता दूँ, सभी को रिपीट कर दूँ, what is higher high higher low. कितने लोग कंफर्टेबल हैं? Just raise your hands. कितने लोग कंफर्टेबल हैं कि सर मेरे को रिपीट बताओ ये higher high higher low pattern? कितने लोगों को नहीं आता है?
सर सर मेरे को रिपीट बताइए।
एक मिनट दोस्त, सभी से पूछ लेता हूँ ना, एक मिनट।
Yes sir.
हाँ। कितने लोग अगर एग्रीड हैं, क्योंकि फिर मैं और कुछ कॉन्सेप्ट बता दूँगा, एक, एक बंदे के पीछे अपन पूरा webinar वो नहीं करेंगे खराब, क्योंकि इसमें तो क्या नए नए लोग आते रहते हैं, नए नए कॉन्सेप्ट बताऊँगा तो पूरा रिपीट करता रहूँगा तो कभी हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे दोस्त। चलो Viral Patel ji, Jayashree Thakur ji, power of FX, Patel king ji, चलो दो तीन फटाफट कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ। पैटर्न होता है हायर हाई हायर लो। दिख रहा है आपको? स्क्रीन दिख रही है आप लोगों को?
नहीं सर, दि, दिख, नहीं दिख रही।
नहीं दिख रही है, ठीक है। हायर हाई हायर लो, इसके अंदर क्या होता है, प्राइजेस होते हैं दोस्तों, एक, एक पॉइंट से चलकर एक पॉइंट तक जाते हैं, किसी ना किसी लेवल पे जाके रुकते हैं पॉइंट पे, फिर उसके बाद ये ऊपर से नीचे आते हैं, नीचे आने के बाद फिर ये ऊपर जाते हैं, फिर एक पॉइंट पे नीचे आते हैं और फिर एक पॉइंट पे ऊपर जाते हैं। तो ये जो पहला वाला पॉइंट है इसको हम बोलेंगे इंपल्सिव वेव। अरविंद जी सुन रहे हो आप? अरविंद कुमार जी हेलो, हाँ अभी आप अपना माइक को अनम्यूट मत करिएगा, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, आप बताते रहिए, ठीक है।
यस सर समझ में आ रहा है। हेलो। यस।
ये इम्पल्सिव वेव है और ये मान के चलो ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, बी से बाजार सी तक गया, यहाँ सी पॉइंट है, ठीक है। इसको मैंने नाम दिया करेक्टिव वेव। फिर बाजार एक हाई लगाया है यहाँ पे, फिर बाजार ने एक लो लगाया इस करेक्शन के अंदर, फिर हाई लगाया। तो ये वाला हाई अपने पिछले हाई से बड़ा है। हेलो, ये वाला high अपने पिछले वाले हाई से बड़ा है, ये वाला लो
Yes sir yes sir. हाँ।
अपने पिछले लो से बड़ा है और ये वाला लो अपने पिछले लो से बड़ा है। यानी बाजार जब ऊपर से नीचे आता है तो उसमें इतनी मोमेंटम नहीं है नीचे जाने का कि वो अपने पिछले लो को ब्रीच कर पाए। बाजार में तेजी है, उस करेंसी पेयर में तेजी है, तो जैसे ही इसका हाई तोड़ेगा तो ये बन जाता है कुछ एन पैटर्न। एन अल्फाबेट पढ़ा है आपने स्कूल में, ये कुछ एन पैटर्न की तरह बन जाता है।
यस सर। हाँ।
फिर बाजार ऊपर जाएगा, फिर लो मारेगा, फिर एन पैटर्न बना के ऊपर जाएगा। यानी नए नए हाइस तो काटता जा रहा है, लेकिन जो पुराने लो हैं उनको नहीं टच कर पा रहा है। तो उनको टच नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि बाजार में तेजी है। जब भी गिरावट आती है बाजार के अंदर तो बाजार में तेजी पकड़ लेता है। तो इस पैटर्न को बोलते हैं हम हायर हाई और हायर लो, ठीक है। अब इसके अंदर एंट्री कैसे करनी होती है हमें, तरीका तो यह है कि जब ए से बी तक जाता है बाजार और फिर सी पॉइंट पे आता है, तो जो भी बी पॉइंट का लेवल है इस लेवल पे हम कर लेंगे बाय। जैसे ही इस लेवल को ये तोड़ेगा ये हमारा बाय हो जाएगा। सी पॉइंट हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। आप चाहो तो छोटा सा रखना है स्टॉप लॉस तो सी पॉइंट का रखो, थोड़ा और बड़ा रखना है तो ए पॉइंट का स्टॉप लॉस रखो। समझ में आ गया यहाँ तक?
Yes sir.
अब इसका उल्टा होता है lower high lower low pattern.
Just इसका अपोजिट हो जाएगा ना सर?
हाँ, लोअर लो यानी ये वाला, कि ये वाला हाई इस हाई को नहीं तोड़ पाया, ये वाला हाई इस हाई को नहीं तोड़ पाया, ये नए लोज बनते जा रहे हैं। नए लोज जब भी नीचे आ रहा है तो पुराने लो को तोड़ता जा रहा है, इसका मतलब क्या है, डाउन ट्रेंड है, lower high lower low pattern, ठीक है।
Yes sir.
अब मैंने आपको बताया कि एक मैंने एन पैटर्न बनाने की कोशिश करी यूरो यूएसडी में, वहाँ पे मेरे को ये स्टार्टिंग पॉइंट मिल गया, स्टार्टिंग से मेरे को बी पॉइंट भी मिल गया, यानी ए और बी दोनों पॉइंट मिल गए मेरे को। अब मेरे को क्या पता करना है, सी पॉइंट,
Yes sir.
मेरे को अब ये नहीं पता कि ये बी से सी तक कहाँ तक जाएगा। भाई बाजार मेरे घर से तो चल नहीं रहा है, बाजार तो अपने हिसाब से चलता है। हो सकता है कि ये यहाँ तक आ जाए, हो सकता है यहाँ तक आ जाए, हो सकता है और नीचे चला जाए। तो ये मैं कैसे इसके ऊपर, अब दो तरीके हैं, या तो बाजार अगर ए से बी तक जाता है, या तो बाजार अगर ए से बी तक जा रहा है, ये ए पॉइंट है बी पॉइंट है, फिर मैं वेट करूँ सी पॉइंट को बनने दूँ अपने, कहीं तक भी आ जाए। सी पॉइंट बनने के बाद जब ये ऊपर बी को तोड़ता है, जैसे मैंने अभी सिखाया, तो यहाँ पे मैं बाय कर लूँ। एक तो तरीका ये है, लेकिन मैं यहाँ पे क्या कोशिश कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे को सी पॉइंट पे जितना नजदीक हो, यहीं पे मेरे को अगर बाय एंट्री पॉइंट मिल जाए किसी तरीके से, तो मेरा स्टॉप लॉस ये ए वाला ये नजदीक हो जाएगा थोड़ा सा, और यहाँ पे जो मूवमेंट है मेरे को बड़ी मूवमेंट मिल जाएगी पिप्स की। तो मैं थोड़ा कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे को अर्ली एंट्री मिल जाए। क्या कोशिश कर रहा हूँ?
Early early entry मिल जाए जल्दी।
अर्ली एंट्री मिल जाए, जल्दी एंट्री मिल जाए। ये मैं यहाँ तो क्या कंफर्मेशन है, यहाँ पे तो हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन हो जाएगा कि तेजी में है, लेकिन मैं उससे पहले घुसने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे को और सस्ते प्राइजेस मिल जाए, क्योंकि यहाँ तक का मैं वेट करूँगा तो हो सकता है मेरे को चालीस से अस्सी पिप तक की मूवमेंट मेरी छूट जाए, ठीक है ना।
Yes sir.
तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये चालीस अस्सी पिप भी मेरा ना छूटे, मैं और थोड़ा सा इसको कोशिश कर रहा हूँ इंप्रूव करने की। अब मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि इसका तरीका क्या है। ये ए है, ये बी है। राजेश सर सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है।
यस सर, सुन रहा हूँ।
ए का मैं लूँगा लो प्राइस, बी पॉइंट का लूँगा हाई प्राइस। ले लिया सर?
Yes sir.
High में से लो को माइनस करूँगा। दोस्तों लिख लेना, पूरे यूट्यूब पे, पूरे वर्ल्ड में किसी भी बुक में अगर ये चीज मिल जाए आपको तो नाम बदल देना मेरा। इतनी इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ आपको, प्रीमियम कंटेंट जो मतलब कोई नहीं जानता। हाई में से लो माइनस कर दिया सर, जो भी डिफरेंस आया उसको फिर मैं हाई में से माइनस करूँगा, ये निकलेगा मेरा फाइनल रिजल्ट। इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ आपको। ये मेरा ए पॉइंट है, ये मेरा बी पॉइंट है। यहाँ तक क्लियर है सभी को?
Yes sir.
A point B point.
Yes sir.
इस ए पॉइंट का जो लो है वो है 1.0806, इसको लिख लेते हैं यहाँ पे। दोस्तों ये मीटिंग आपकी 10 मिनट के अंदर एंड हो जाएगी, तो वापस उसी लिंक से जो लिंक आपको दिया गया है उसी लिंक पे क्लिक करेंगे तो वापस ज्वाइन हो जाएँगे। हो सकता है मेरे को समझाते समझाते बात करते करते मीटिंग ऑटोमेटिकली एंड हो जाए, लेकिन जब आप उसी लिंक से ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बी पॉइंट का हाई देखते हैं सर। बी पॉइंट का हाई है 1.1121, इसको लिख लेते हैं। तो मेरा फॉर्मूला क्या था, हाई माइनस लो। हाई है 1.1121 माइनस 1.0806। ठीक है सर, राजेश सर यहाँ तक क्लियर?
Yes sir.
अब मैं अपना खोल लेता हूँ कैलकुलेटर। कैलकुलेटर में लिखता हूँ one one two one minus zero eight zero six. ये आया सर 315 पिप। कितना आया?
तीन सौ पंद्रह।
315 पिप। अब इसमें एक चीज और भूल गया मैं, वो बता देता हूँ। इस 315 पिप को मैं डिवाइड कर दूँगा 2 से। ये वाला स्टेप मैं भूल गया था। 315 पिप को मैंने डिवाइड किया 2 से, तो कितना निकला? 157.50। ठीक है, तो उसको राउंड फिगर में ले लेते हैं 157 पिप। तो इसको सबको मैं हटा देता हूँ एक बार। तो हमारा हाई प्राइस था 1.1121 माइनस 157 पिप। ठीक है, रिजल्ट कितना निकला? 1121 माइनस 157 पिप, 964, 1.0964। ठीक है राजेश सर,
Yes sir.
यानी मेरे हिसाब से ये 1.0964 तक करेक्शन लेना चाहिए और सी पॉइंट इसको यहाँ पे आसपास बनाना चाहिए। जरूरी नहीं है कि इसी पे बनाए, ऊपर नीचे हो सकता है, मैथमेटिक्स है। ठीक है ना। अब मेरे को एंट्री लेनी कैसे है इसके अंदर, ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मेरे पास रिजल्ट कितना निकला? 1.0964। ठीक, ठीक है।
Yes sir.
अब मैं क्या करूँगा राजेश सर, इसके अंदर मैं जाऊँगा 2 घंटे के चार्ट के अंदर।
मैं एक ले लूँगा हॉरिजॉन्टल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन को चार्ट पे कहीं भी छोड़ दूँगा। छोड़ दिया, इसको डबल क्लिक करूँगा, यहाँ पे मैं अपनी वैल्यू डाल दूँगा 1.0964 एग्जैक्ट लेवल पे मेरी लाइन ड्रॉ हो जाएगी। ये लाइन मेरी ड्रॉ हो गई एग्जैक्ट इस लेवल, ठीक है। अब मैं क्या कोशिश कर रहा हूँ, मैं ये देख रहा हूँ कि इस लेवल पे आके सपोर्ट ले, जैसे इसने लिया यहाँ पर आके सपोर्ट एग्जैक्ट, उसके बाद इसने कैंडल पे देखो कितनी बड़ी मूवमेंट भी दी इसने, इतनी बड़ी मूवमेंट भी दी मेरे लेवल पे आने के बाद। और मैं ये चाह रहा था लेकिन यहाँ पर कि यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद ये यहाँ पे एक एन पैटर्न बनाए। क्या बनाया Rajesh sir?
N pattern.
N pattern बनाए, लेकिन इसने यहाँ पे नहीं बनाया। मूवमेंट दी इसने, कितनी मूवमेंट दी वो भी दिखा देता हूँ। लो बनाया इसने 960 का और उसके बाद हाई बनाया 1043 का, यानी 83 पिप्स की मूवमेंट दे दी उसमें सपोर्ट लेने के बाद, यानी 83 पिप्स आपके फेवर में आ गए। लेकिन हम, हमें ऐसा नहीं चाहिए, हमें क्या करना है, हमें वेट करना है इसको, चलो इसके नीचे आ गया कोई बात नहीं, आने दो। नीचे आने के बाद जब ये फर्स्ट एन पैटर्न बनाएगा, ये एन पैटर्न बनाया है यहाँ, तो इस जोन में मैं क्या कर लूँगा, बाय, और ये वाला जो मेरा पहला वाला रहेगा ये रहेगा मेरा स्टॉप लॉस। मैंने बाय कहाँ किया, 1.0990 पे, ठीक है सर।
Yes sir.
और उसके बाद ये देखो चलता है कहाँ तक ऊपर गया है, 1137 तक। तो ये है एंट्री करने का तरीका लोअर पॉइंट पे, एकदम बॉटम नहीं पकड़ में आएगा आपको, लेकिन नीचे के लोअर टाइम फ्रेम पे मैं क्या कर रहा हूँ, रिवर्सल पकड़ रहा हूँ, and that is called Rajesh sir multi time frame analysis.
Okay.
समझ में आई बात को? तो मैं सीधा, सीधा ना ले जाके आपको दूसरे तरीके से घुमा के ले गया।
Yes sir, yes sir. Yes sir, yes sir.
बड़े टाइम फ्रेम में मैंने ट्रेंड पकड़ा और छोटे टाइम फ्रेम में मेरे को उसमें एंट्री करने के लिए मौका ढूंढा मैंने।
ओके.
ये सिर्फ एक पार्ट है मल्टी टाइम फ्रेम का,
Yes sir.
ठीक है। तो ये मैंने सिर्फ एक कॉन्सेप्ट हायर हाई और हायर लो के बेसिस पे बताया है कि जो हायर हाई हायर लो मैं ऊपर के लेवल पे देख रहा था, ये बड़े टाइम फ्रेम पे जो मैं देख रहा था, मैंने इसी का बेनिफिट क्या लिया कि ये वाला जो वेव है, इस वेव के अंदर कहाँ ये हायर हाई हायर लो छोटा सा बन रहा है। एक्चुअल कंफर्मेशन तो कहाँ मिलती है मेरे को, यहाँ पे मिलती है एक्चुअल कंफर्मेशन, लेकिन मैंने क्या किया, यहीं पे पकड़ लिया इसको, तो यहाँ से यहाँ तक का पॉइंट तो मेरे को मिल ही गया प्रॉफिट के लिए। तो ये होती है। अच्छा, ये चीज हो सकता है आप लोगों के सर के ऊपर से अभी निकल रही हो, क्योंकि ये सब चीजें प्रैक्टिस की बात है दोस्तों, समझने के लिए बहुत टाइम चाहिए, इन एक दिन के अंदर आने वाला कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये एक आइडिया दिया है, ठीक है। हमारे एडवांस लेवल बैचेस चल रहे हैं, जो लोग ज्वाइन होना चाहता है Bull Bell Academy से कांटेक्ट करके कर लें, उसके अंदर हम ये चीजें इन डेप्थ आपको सिखाते हैं।
तो आपको आइडिया लग गया होगा कि किस टाइप की हम लोग आपको बातें बता रहे हैं इसके अंदर। बड़ी गूढ़ रहस्य में रहस्यमय बातें हैं कि किस तरीके से हम लोग एंट्री लेते हैं और ये एंट्री किसी को नहीं पता होती। इस टाइप की एंट्रीज बहुत कम लोगों को पता होती, ये तरीके बहुत कम लोगों को पता है, ठीक है ना। तो ये हमारा हायर हाई और हायर लो के अंदर हम कैसे एंट्री लेंगे वो एक तरीका है। तो ओवरऑल हम चार्ट का Analysis कर लेते हैं जो हम कर रहे थे। डेली चार्ट पे आ जाते हैं। डेली चार्ट में भी higher high higher low pattern बन रहा है। एक चीज कंफर्म है, जब तक ये वाला जो सी पॉइंट है, ये मैंने बनाया था ए पॉइंट, ये बनाया था मैंने बी पॉइंट और ये बनाया था सी पॉइंट। सी पॉइंट आ रहा है नाइन हंड्रेड के आसपास। ये जब तक 900 के नीचे यूरो यूएसडी बंद नहीं होगा तब तक अब इसके अंदर फर्दर मंदी आने वाली नहीं है, फर्दर मंदी आने वाली नहीं है। चांसेस कि ये 1300 के लेवल को जल्दी ही टच कर सकता है आपका यूरो यूएसडी। अगर ये 900 के नीचे बंद हो गया तो ही हमारी बात फेल हो जाएगी, तब ये आपका नीचे जो पुराने लो है, ये वाला लो, इसको भी तोड़ेगा अगर ये 900 के नीचे बंद हो गया तो। तो जो लोग स्कैल्पिंग कर रहे हैं या पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट लेवल है 900 का। वो 900 को अपने स्टॉप लॉस बना के होल्ड करें। जो लोग लॉन्ग पोजीशन प्ले कर रहे हैं 900 के नीचे अगर बंद हो जाता है तो अपना स्टॉप लॉस हिट करें, एग्जिट हो जाएं, जो भी करना है उसमें करें, लेकिन 900 तक आपको डरने की जरूरत नहीं। अगर हम अपने ऑप्शन डेटा की तरफ भी आए राजेश सर, हम दोस्तों जिनको इसको नहीं पता है इसके बारे में, वो अभी मैं इतना टाइम नहीं रह पाएगा, लेकिन एक स्मार्ट मनी का देखने का तरीका है, ये मैं बता सकता हूं कि 1000 के लेवल पे आपके स्ट्रॉन्ग बायर्स खड़े हुए, 1000 के लेवल पे आपके स्ट्रॉन्ग बायर्स खड़े हुए हैं, 1250 पे आपके सेलर्स खड़े हुए हैं और 1300 पे आपके सेलर खड़े हुए हैं। यानी जब तक ये अभी इमीडिएट बेसिस पे 1.100 के लेवल के नीचे बंद नहीं होता तब भी तेज है, और फाइनल लेवल तो 900 का है ही, मतलब इसके नीचे तो बिल्कुल बंद नहीं होना चाहिए। इसके नीचे बंद हो गया फिर ये 650 से पहले रुकने वाला नहीं है, अदरवाइज ये 1250 और 1300 तक जाने की हिम्मत रखता है यूरो यूएसडी। अब हम आ जाते हैं जीबीपी यूएसडी के ऊपर। देखो बहुत ही शानदार ये दो कैंडल पैटर्न देखो, just like a tweezer bottom, tweezer bottom candle आप फाइंड आउट कर लेना। हालांकि उसका ये पैटर्न हमेशा टॉप पे बनता है लेकिन बॉटम पे बना है, तो ये ट्वीजर बॉटम बहुत शानदार पैटर्न बना है और इसके बाद आपको रैली देखने को मिल रही है। दूसरी बात, जीबीपी यूएसडी के अंदर अगर मैं दो घंटे के चार्ट के ऊपर जाता हूं दोस्तों, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, इसके अंदर जो लोग टेक्निकल जानते हैं उनके लिए बता देता हूँ, उसमें राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना है। ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न का नेकलाइन है थर्टी टू हंड्रेड की। कितने की है राजेश सर?
Thirty two hundred.
अगर दो घंटे का कोई भी कैंडल बत्तीस सौ के ऊपर बंद हो जाता है, अगर दो घंटे का कोई भी कैंडल आपका बत्तीस सौ के ऊपर बंद हो जाता है तो ये तैतीस सौ साठ, तैतीस सौ पचास से तैतीस सौ साठ कम से कम जाएगा, पोजिशनल ट्रेड है। और बत्तीस सौ के ऊपर अगर बंद हो जाता है तो इकतीस सौ इसका स्टॉप लॉस रहेगा क्लोजिंग बेसिस पे। ये बत्तीस सौ का इसका रेजिस्टेंस है तो बार बार वहाँ से नीचे आ रहा है। अगर बत्तीस सौ के ऊपर दो घंटे का कैंडल बंद हो जाता है तो तैतीस सौ साठ का टारगेट है, इकतीस सौ का स्टॉप लॉस रहेगा आपका। दूसरा, आज इसी बेसिस पे मैंने ट्रेड लिया था। किस बेसिस पे? ये ट्रेंड लाइन के बेसिस पे। मैं क्लास में पढ़ा रहा था ट्रेंड लाइन और यहाँ पे मेरे को सपोर्ट नजर आया और एक रिजेक्शन नजर आया। मेरे को यहाँ पे रिजेक्शन नजर आया और इस रिजेक्शन के ऊपर मैंने बाय ट्रेड लिया और मैंने यहाँ पे स्टॉप लॉस यहाँ पे रखा और ये देखो इतना बड़ा मूवमेंट देखे गया। तो these are the basics. अगर इन्हीं बेसिक्स गाइस दो मिनट में स्टार्ट करते हैं, पीपल आर ज्वाइनिंग इन, दो मिनट के अंदर चालू करते हैं बस।
चलो I hope maximum लोग आगे हैं, चालू करते हैं हम लोग। हम्म, तो मैं आपको जीबीपी यूएसडी बता रहा था कि 3200 पे इसका एक रेजिस्टेंस है जहाँ से बार बार टर्न अराउंड हो रहा है ये। तो अगर 3200 के ऊपर ये बंद हो जाता है तो यहाँ से आपको जबरदस्त रैली आपको तैंतीस सौ, तैंतीस सौ पचास तक आपको देखने को मिलेगी और 3100 आपका स्टॉप लॉस रहेगा। ठीक है, उसके बाद आ जाते हैं एयूडी यूएसडी।
सर जीबीपी में जो वीकली कैंडल है
हम्म,
उसमें करेक्शन है तीन वीक्स के ज्यादा, तो मतलब नीचे आ सकता है नहीं आ सकता?
एक मिनट, एक मिनट। अब ये देखो तीन वीक के बाद इसने रिवर्सल दिया है,
हम्म।
ठीक है ना। अब ये इसका जो रिवर्सल का हाई है वो 3200 के आसपास ही है। अगर ये 3200 के ऊपर बंद हो गया तो ये मान के चलो ये जो तीसरा कैंडल है फिर ये नीचे नहीं आएगा, इन दोनों का लो नहीं टूटेगा, फिर ये ऊपर 3500 तक भी जा सकता है।
यस सर। ओके।
ठीक है ना। इन दोनों कैंडल के लो के साथ फिर आप बाय में बैठ जाना आराम से, लॉन्ग टर्म पोजीशन के लिए।
ओके।
मतलब ये वीक का मतलब
अभी मतलब उसका इंस्टीट्यूशनल क्या है सर रिजल्ट?
है
सीएमई रिजल्ट क्या है वो देखना है तो।
सेम ही रिजल्ट है, देख लीजिए सर।
ऑप्शन।
हाँ जी, सबसे ज्यादा सेलर 3320 पे खड़े हुए हैं, नीचे अभी कहीं सपोर्ट है नहीं, ठीक है ना, बायर इनके हिसाब से तो 3320 है। वैसे अगर आपको वैसे दिखाऊं मैं आपको ओपन इंटरेस्ट डेटा कहाँ कहाँ खड़ा हुआ है तो आप देख सकते हो 3100 पे सबसे ज्यादा बायर खड़े हुए हैं, तो 3300 पे सेलर खड़े हुए हैं, 3400 पे सेलर खड़े हुए हैं। नीचे 3100 के नीचे गिरा तो सब छोटी छोटी क्वांटिटीज हैं, हैवी क्वांटिटी 3100 पे है, इसलिए 3100 तोड़ना इसके लिए मुश्किल है अभी।
हम्म हम्म।
ठीक है सर।
Okay sir.
अगर आप दोस्तों एयूडी यूएसडी का चार्ट देखोगे, काफी अच्छा रनअप हुआ है इसके अंदर, काफी अच्छा, एक दो तीन चार कैंडल बुलिश बनाई है डेली चार्ट के अंदर, ठीक है। उसके बाद इसका जो हाई है, रेजिस्टेंस है, वो सेवन फोर सेवन जीरो के आसपास है, और ये वाला जो स्विंग हाई है ये है आपका सेवन फोर फाइव फाइव के आसपास, zero point seven four five five. तो there is a higher probability कि आपका एयूडी यूएसडी चौहत्तर सौ seven sorry seven five five five, seven five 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 के आसपास है। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, अभी हम इस रेट पे कोई भी एक्शन नहीं लेंगे। हो सकता है कि यहाँ से नीचे आ जाए तो, लेकिन मैं यहाँ पे ट्रेड लेना पसंद नहीं करूँगा। मैं इसको पिचहत्तर सौ के आसपास अगर आता है, zero point seven five zero के आसपास अगर आता है, तो मैं इसमें सेल ट्रेड बनाऊँगा एक, ठीक है, और स्टॉप लॉस रखूँगा इसके अंदर ए वाले हाई का zero point seven five six zero ले लूँगा राउंड फिगर में क्लोजिंग बेसिस पे, यानी इसके ऊपर अगर क्लोज हुआ तो एग्जिट, और टारगेट नीचे मेरे कम से कम सौ पिप का टारगेट रहेंगे नीचे के, यानी साठ पिप का स्टॉप लॉस, सौ पिप का टारगेट मैं लेके चलूँगा इसके अंदर। और लेकिन मैं अभी सेल नहीं करूँगा, ना अभी बाय करूँगा, मैं वेट करूँगा ऊपर आने का, थोड़ा सा और ऊपर आता है ठीक है, यहाँ से नीचे चला गया तो कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, चला गया छूट गया छूट गया कोई दिक्कत नहीं है। मैं अपने जोन में आएगा तभी मैं शॉर्ट मारूँगा इसको। एक बार इस जोन को तोड़ने दो, रेजिस्टेंस को तोड़ने के बाद मेरे को अगर ये चौहत्तर सौ नब्बे पचहत्तर सौ के आसपास मिलेगा तो वहाँ पे ठोकूँगा इसको, ठीक है ना। अब हम आ जाते हैं गोल्ड के ऊपर। देखो गोल्ड में क्या है, ये हैमर बनाया हुआ है बहुत बढ़िया। अब इस हैमर के ऊपर ही एंट्री भी हो चुकी है, एंट्री भी हो चुकी है, तो अभी करेक्टिव रैली के बाद वापस ऊपर जा रहा है। प्लस आरएसआई पे देखोगे तो ये 50 के जोन में सपोर्ट ले रहा है, ये बहुत अच्छा सपोर्ट ले रहा है यहाँ पे गोल्ड। ओवरऑल जब तक ये इस कैंडल का लो नहीं तोड़ता, जब तक ये इस कैंडल का लो नहीं तोड़ता, गोल्ड आपका बाय के अंदर है। Gold is a buy candidate. कहाँ तक ऊपर जा सकता है वो अभी हम देख लेते हैं। छोटे टाइम फ्रेम में आ जाते हैं, पहले ओपन इंटरेस्ट डेटा पे आ जाते हैं अपने। ओपन इंटरेस्ट डेटा पे देखो सबसे ज्यादा सेलर खड़े हुए हैं आपके 1950 पे, और 1950 के आसपास खड़े हुए हैं 2000 पे, और बायर कहाँ खड़े हुए हैं 1900 के लेवल पे। तो आपको एक चीज तो समझ में आ गई ये पोजीशन देखते हुए कि 1900 का जो घर है आपका, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है।
एक रेजिस्टेंस आपका कितना है? 1950 पे। इसलिए आपको ध्यान होगा कि एक दो दिन पहले ही 1950 से ही पलटा था गोल्ड आपका। और 1950 के ऊपर अगर गोल्ड सस्टेन कर जाता है, क्लोजिंग दे जाता है, तो अगला टारगेट कितना है आपका? 2000 का। उससे पहले रुकने वाला नहीं है। उसके बाद छोटे छोटे रेजिस्टेंस हैं 1960 पे और 1975 पे, ये छोटे छोटे रेजिस्टेंस है, लेकिन ये होल्ड नहीं कर पाएगा। ओपन इंटरेस्ट चेंज डेटा को देख लेते हैं। ओपन इंटरेस्ट चेंज डेटा में देखोगे तो भी कॉलर्स अभी आपके उन्नीस सौ पचानवे पे खड़े हुए हैं, सेल राइटर्स। नीचे सपोर्ट आपका 1900 से पहले कहीं भी सपोर्ट नहीं है, तो ये बहुत ज्यादा वॉलेटाइल होने वाला है गोल्ड आपका। बाय करोगे ऊपर नीचे कहीं भी मार सकता है, लेकिन जिसके पास ताकत है 1900 के स्टॉप लॉस के साथ क्लोजिंग बेसिस पे चाहे तो बाय कर ले। 1950, 1950 के बाद 2000, ये टारगेट इसको अचीव करने जाना ही जाना है और जाएगा। अगर 1900 के नीचे रह जाता है और 1900 के नीचे बंद हो जाता है तो ये साढ़े अठारह सौ आएगा ही आएगा। फिर फिर 1850 से पहले रुकने वाला ये नहीं है। ये लेवल से आपके गोल्ड के। दूसरा, दो घंटे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो ये, ये देखो इसने चैनल भी तोड़ा है। ये देखो चैनल डाउनवर्ड चैनल ब्रेकआउट किया है इसने। तो यहाँ से भी आप चाहो तो इस स्टॉप लॉस के साथ बाय एंट्री कर सकते हो गोल्ड के अंदर। इस स्टॉप लॉस के साथ बाय एंट्री कर सकते हो गोल्ड के अंदर। कोई क्वेरीज यहाँ तक? अब आप अपने चैट बॉक्स के अंदर अपने करेंसी पेयर्स लिखते रहिए कि किस करेंसी पेयर के अंदर आपको Analysis चाहिए, तो वो मैं आपको देख देख के बताता रहूँगा और फिर हम चलेंगे थोड़े से स्ट्रेटेजी पार्ट के ऊपर। Euro NZD, CHF JPY, Yogesh Rathod sir ने बोला है, ठीक है। सबसे पहले उनका देख लेते हैं। यूरो एनजेडी, सबसे पहले डेली चार्ट देखते हैं, डेली चार्ट में क्या बोल रहे हैं। अब देखो सर, राजेश सर बहुत बढ़िया केस स्टडी आई है। Rajesh sir
Yes sir, yes sir,
बहुत बढ़िया केस स्टडी है। ये देखो ए पॉइंट, ये वाला आपका बी पॉइंट, ठीक है।
यस।
इसका लो है 1.5642, लिख लेते हैं।
One point five six four two. High है इसका one point six three three one. High लिख लेते हैं one point six three three one. तो हाई में से पहले लो माइनस करते हैं, six three three one minus five six four two, six eighty nine pip, इसको डिवाइड करते हैं टू से, तीन सौ चवालीस पिप। तो six three three one minus तीन सौ चवालीस pip, five nine eight seven, one point five nine eight seven. अब इसको मैं ले आता हूँ दो घंटे के चार्ट पे, कितना लेवल था one point five nine eight seven. एक मिनट, डेली पे मैं मतलब मार्किंग कर देता हूँ, है ना, मैं आता हूँ दो घंटे के chart, one point five nine eight seven. अब मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लूंगा दोस्तों, चार्ट पे कहीं पे भी छोड़ दूंगा, डबल क्लिक करूंगा, यहाँ पे लिखूंगा one point five nine eight seven. ये देखो, देखो राजेश सर, ये गया हाई, ये गया लो। अब जब इसका हाई कटेगा तो मैं बैठ जाऊंगा बाय में। ये मेरा मिल गया एन पैटर्न, ये मेरा रहेगा स्टॉप लॉस। समझ में आया?
Yes sir.
ये एन पैटर्न बना नहीं है अभी, ये बनेगा इस कैंडल के ऊपर, इस कैंडल, इसका हाई है इस कैंडल का 1.6059, तो 6060 ले लो, 6060 पे आपको बाय करना है, स्टॉप लॉस लगाना है आपको 1.5960 का, 100 पिप का, और 200 पिप का कम से कम टारगेट लेना है आपको, ठीक है ना।
Yes sir.
अब ये 200 पिप एक साथ नहीं जाएगा, ऐसा नहीं कि काटने के बाद 200 पिप भग जाएगा सीधे, नहीं, ये ऐसा नहीं जाएगा, जा भी सकता है, गारंटी नहीं है। ये इसको तोड़ने का हो सकता है पहले यहाँ जाए, फिर वापस एक करेक्टिव रोल बनाए, फिर ऊपर जाए। ये बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, जो अभी आपको मैं सिखा रहा था उसमें तो चीजें हो चुकी थी, इसमें चीजें होने वाली हैं। तो ये जब पूरा एन पैटर्न बन जाएगा दो घंटे के चार्ट के अंदर, तब आपको बाय में बैठ जाना है। और जहां हमारा सपोर्ट लेवल निकला था, जो हमारा करेक्टिव रैली का सपोर्ट लेवल निकला था, वहीं पे आके देखो रुका है। 5987 निकाला था Rajesh sir,
Sir M M pattern भी बन सकता है ना?
है?
एम पैटर्न भी बन सकता है ना?
हाँ, यहाँ से आके ये यूं जाके ऐसे भी बन सकता है, ठीक है ना। लेकिन हम तो एन पैटर्न के ऊपर ही बाय करेंगे।
ओके।
जैसे एन पैटर्न जाएगा, अभी देखो जो हमने लेवल निकाला 5987, ये देखो उसी लेवल पे आके इसने सपोर्ट लिया है। हमने पहले तो नहीं देखा था इसका चार्ट, ठीक है ना, हमने तो खाली नंबर्स गेम खेला है, और उसी नंबर्स पे आके देखो इसने सपोर्ट लिया और वहीं से ही टर्न अराउंड हुआ है।
अभी हो सकता है यहाँ पे एन ना बनाए, वापस नीचे आ जाए, तो यहाँ पे अगर एन बनाएगा तो यहाँ पे बाय करेंगे हम, जैसे यूरो यूएसडी में सिखाया था मैंने। अब नजर रखना इस पेयर के ऊपर राठौड़ सर, जब भी एन पैटर्न बनाएगा आपको बाय ले लेना है। ये तेजी में है, ये वापस तेजी पकड़ेगा तिरसठ सौ तक की। अगर नीचे तोड़ दिया इसने, ये लेवल के नीचे चला गया, इस जोन के नीचे अगर चला गया तो फिर हो सकता है वापस सत्तावन सौ और छप्पन सौ के बीच में आ जाए।
ओके सर।
तो ये आपकी लास्ट लकीर है, उम्मीद की इसके नीचे ये गिर सकता है अच्छे वाला, ठीक है। C H F J P Y, दो जब आप क्वेश्चन पूछते हो ना तो चीजें निकल के आती हैं, बहुत चीजें निकल के आती हैं, बहुत पैटर्न निकल के आते हैं, अपॉर्चुनिटी भी निकल के आती है। सी एच एफ दोस्तों मल्टी वीक हाई लगाते जा रहा है सर, मल्टी वीक हाई लगाते जा रहा है। ये एक सौ उनतीस का लेवल है, अगर इसके ऊपर भी बंद हो गया तो एक सौ चौंतीस से पहले रुकने वाला नहीं है। एक सौ उनतीस के ऊपर अगर लास्ट लेवल है एक सौ उनतीस, यहाँ से नब्बे पिप की बात और है, अगर नब्बे पिप से पलट गया तो पलट जाएगा, नहीं तो एक सौ चौंतीस डॉलर से पहले रुकने वाला नहीं है। ठीक है राठौड़ सर,
सर ये एक सौ उनतीस के ऊपर अगर बंद हो जाता है तो बाय कर सकते हैं?
एक सौ उनतीस के ऊपर देखो मैं तो रिकमेंड नहीं करूँगा। क्यों नहीं रिकमेंड करूँगा कि इसमें ऑलरेडी इतने हायर हाई हायर लोज बन चुके हैं। देखो एक दो तीन चार पांच, मतलब ब-, काफी रैली बन चुकी है। तो इस लेवल पे अगर बाय करोगे, क्योंकि जितनी तेजी से भगा है उतनी तेजी से नीचे आएगा। जैसे ऐसा है ना नीचे, देखो ऐसे नीचे आएगा, फिर ये एकदम से नीचे आएगा, तो अपन को बाय नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी इतना भग चुका है सर। इसको ऊपर जा रहा है जाने दो,
सर मैंने ऑलरेडी उसमें क्या है चौबीस और पच्चीस और छब्बीस पे सेल किया हुआ है।
सेल किया हुआ है आपने।
हाँ चौबीस पच्चीस और छब्बीस पे तीन लेवल पे सेल किया हुआ है मैंने।
हम्म, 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 ये दिक्कत कर दी आपने। एक मिनट, एक मिनट।
सर उसमें ऐसा था कि लास्ट गया था 2015 में हाई गया था, वहाँ तक गया नहीं था 2015 के बाद।
देखो सर, देखो सर, इसकी मैं क्या थ्योरी देख रहा हूँ वीकली चार्ट के ऊपर। वीकली चार्ट के ऊपर जब भी ये ओवरबॉट जोन में जाता है, ठीक है, वीकली चार्ट पे जब भी ओवरबॉट जोन में जाता है और जहाँ पहला रेड कैंडल बनाता है उसके बाद ये एक डाउनफॉल देता है, ठीक है, जैसे यहाँ पे दिया इसने, ठीक है।
ओके।
अब आपको वीकली चार्ट में नजर रखनी है। अभी देखो जैसे यहाँ पे जैसे ओवरबॉट जोन में गया, ये इतना बड़ा जितना हाई बनाना था बना लिया, उसके बाद जैसे ही रेड बनाया अगले हफ्ते, उसके बाद नीचे, ठीक है। तो अपन इसी से देखेंगे कि हमें क्या करना है। रुक जाओ, ये देखो यहाँ पे गया, ये पहला रेड कैंडल बनाया, हाई भी तोड़ा ऐसा नहीं, लेकिन नीचे जरूर आया है, नीचे जरूर आया, ठीक है। ऐसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे इसने बनाया और यहाँ से भी नीचे आया, तो यहाँ पे वीक में अब इसने ओवरबॉट बना रखा है। अभी एक हफ्ते ऊपर रहता है, दो हफ्ते ऊपर रहता है, ये तो आपको इक्विटी डाल के संभालना पड़ेगी पोजीशन, कि ऊपर अगर जाता है तो वहां पे एक रेड कैंडल बनेगा, वहां पे शॉर्ट पोजीशन और बना लो आप चाहे। अगर एक सौ उनतीस के आसपास शॉर्ट पोजीशन बनाते हैं तो बहुत ही शानदार ट्रेड बन जाएगा, वहां से तो आपको ही गिर जाएगा, कम से कम एक सौ छब्बीस पच्चीस तक गिरेगा ही।
हाँ सर मेरा छब्बीस पच्चीस और चौबीस पे ही है उससे ज्यादा तो उससे डाउन में नहीं है।
हाँ तो उनतीस पे शॉर्ट करके अगर छब्बीस पे भी आए ना तो सारे ट्रेड खत्म कर लेना आप,
ओके सर.
ठीक है। वहां तीन सौ पिप मिलेंगे और नीचे भी आपको दो सौ एक पिप का नुकसान होगा मेरे हिसाब से, ठीक है ना। तो आपको मतलब Overall profit में निकल जाओगे आप।
Okay sir.
तो उनतीस के आसपास एक बार शॉर्ट कर लेना आप चाहे, ठीक है ना।
Okay okay sir.
और चलते हैं हम लोग आगे यूएसडी कैड। देखो दोस्त यूएसडी कैड बहुत टाइम हो गए रेंज में ऑस्किलेट करते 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 काफी टाइम से ऑस्किलेट कर रहा है। तो मेरे हिसाब से तो एक बार पच्चीस सौ के आसपास को आना चाहिए, एक बाउंस बैक दे सकता है वापस सत्ताईस सौ तक, लेकिन उसके बाद फिर ये वापस पच्चीस सौ तक आना चाहिए नीचे, एक बार इस सपोर्ट जोन तक आना चाहिए। मेरे को बियरिश लग रहा है यूएसडी कैड, कोई भी ये जंप मारेगा मैं शॉर्ट में बैठूंगा यूएसडी कैड के, ये पच्चीस सौ तक आएगा एक बार। इस बार अगर वापस अट्ठाईस सौ के ऊपर क्लोज हो गया तो ये तेजी पकड़ेगा, नहीं तो ये ऊपर कितना भी चला जाए पच्चीस सौ आएगा ही आएगा। ठीक है विनय जी, विनय पटेल जी। अब हम चलते हैं एनजेडडी जेपीवाई। एनजेडडी जेपीवाई बहुत बढ़िया डेली लेवल पे एकदम रेजिस्टेंस पे खड़ा हुआ है, एकदम डबल टॉप बनाने की कगार पर है। ये देखो बहुत बढ़िया लेवल है। अगर आज ये बेरिश कैंडल पूरी बना लेता है, कंप्लीट कर लेता है, बेरिश कैंडल कंप्लीट कर लेता है अगर आज ये, तो आज के लो के नीचे कल शॉर्ट कर देना, और ये जो हाई वाला कैंडल है इस कैंडल के हाई के ऊपर अपना एसएल रख लेना बस। इसके ऊपर अगर दो घंटे के चार्ट में ये क्लोज कर देता है तो एग्जिट कर जाना, अदरवाइज आपको ये नीचे मूवमेंट अच्छी दे देगा, क्योंकि यहाँ पे डबल टॉप बना रहा है, रेजिस्टेंस पे रहे आज। लेकिन होने दो, जल्दबाजी मत करो, थोड़ा नीचे बेच लेना, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दबाजी मत करना। यहाँ पे पूरी बेरिश कैंडल बनने दो उसको, बेरिश कैंडल कुछ इस टाइप की बन जाए तो बहुत ही बढ़िया है, ताकि ये पता लगे कि इस कैंडल के अंदर सेलर का वेटेज ज्यादा है। अभी तो क्या लग रहा है इस बेरिश कैंडल के अंदर भी बायर्स का वेट ज्यादा नजर आ रहा है मेरे को, इस बेरिश कैंडल के अंदर भी बायर का वेट ज़्यादा नज़र आ रहा है मेरे को। तो ये एक बार इस टाइप की कैंडल बनने दो यहाँ पर। थोड़ी बड़ी रेड कैंडल बनने दो, उसके लो के नीचे शॉर्ट करना, तब आपको शानदार नीचे की मूवमेंट इसके अंदर मिलेगी। अभी ज़बरदस्ती टॉप पे बेचने की कोशिश मत करना इसके अंदर। यही गलती करते हैं नौसिखिए ट्रेडर्स और एक प्रोफेशनल ट्रेडर्स जो सही काम करते हैं। कैंडल का देखो पोजीशन अभी भी बायर ज़्यादा एक्टिव है इसके अंदर, बायर इसको ऊपर की तरफ़ खींच रहे हैं। कैंडल बनने दो ऐसी, थोड़े सेलर को सेलर को तो एंट्री लेने दो, जो बड़े प्लेयर्स हैं, आप और मैं थोड़ा ना ले जाएँगे इसको नीचे नीचे ले जाएगा स्मार्ट मनी, उसको तो एंट्री करने दो उसमें सेलिंग के अंदर। जब वो एंट्री कर लेगा उसके बाद हम थोड़ा कर लेंगे एंट्री, क्या दिक्कत है। लेकिन उनके एंट्री के बगैर अगर आप करोगे तो आप मारे जाओगे। तो बड़े बड़े प्लेयर्स को घुसने दो उसके अंदर सेलिंग के अंदर। जब बड़े प्लेयर्स घुस जाएँगे सेलिंग में तब हम लोग एंट्री करेंगे इसमें। I hope आपको क्लियर हो गया होगा राकेश पटेल जी एनजेडडी जेपीवाई का सिनेरियो कि हमें एक बड़ी कैंडल चाहिए रेड यहाँ पर इस रेजिस्टेंस पे, उसके बाद ही हम शॉर्ट पोजीशन बनाएँगे। क्लियर है? कोई और करेंसी पेयर है? कोई और करेंसी पेयर है दोस्तों?
सर स्ट्रेटेजी बताओ।
हाँ,
स्ट्रेटेजी बताओ सर।
कौन बोल रहे हैं?
राजेश सर।
अच्छा राजेश सर बात कर रहे हैं। अच्छा अच्छा जस्ट यार अरे बड़ी जल्दी में हो राजेश जी यार, यार मान मानोगे नहीं आप हैं?
हाँ, स्ट्रेटेजी। नहीं फिर टाइम खत्म हो जाएगा sir.
अच्छा टाइम खत्म हो जाएगा। <laughs> चलो एयूडी सीएचएफ एक और जयदीप जी का ही है, बता देता हूँ सर, क्योंकि वो स्ट्रेटेजी खाली जीबीपी यूएसडी पे काम करेगी, आपके लिए स्पेशल बना के लेके आए हैं, ठीक है ना।
Thank you very much sir.
हाँ तो इसलिए ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं हमें उसमें। ये देखो बहुत बढ़िया है, ये देखो रेजिस्टेंस पे ही इसने ये शॉर्ट बनता है, ये साला यहीं पे शॉर्ट कर दो उसको, चाहे दोस्त अगर आप चाहो तो उसको यहीं पे शॉर्ट कर दो और ये स्टॉप लॉस ले लो, ये जो हाई कैंडल है कैंडल इसके हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस ले लो और यहाँ पे इसको शॉर्ट करना चाहो तो कर सकते हो।
Okay sir.
यूडीसीएचएफ को बहुत अच्छा पैटर्न है, रेजिस्टेंस पे स्पिनिंग टॉप बनाया है इसने और वहाँ से इसने बड़ा रेड रेड कैंडल बना रहा है। आरएसआई में भी कुछ डाइवर्जेंस बनने चालू हुए हैं, तो यहाँ पे अपन चाहें तो एक शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं। हालाँकि ज्यादा बड़ा नीचे आएगा नहीं क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग रिवर्सल पैटर्न तेजी का बना रहा है, हाई टूटने के ऊपर बहुत तेज हो जाएगा, लेकिन एक बार को ये थोड़ा सा आपको सत्तर अस्सी पिप नीचे दिखा सकता है, आपको अड़सठ सौ तक दिखा सकता है। तो एक बार आप चाहो तो एक ट्रेड ले सकते हो, छोटा लॉट लेना क्योंकि इतना स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन अभी नहीं है, छोटा लॉट लेना तो आपको ये ट्रेड नीचे का दिखा सकता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रेजिस्टेंस लेवल। चलो अब हम चलते हैं स्ट्रेटेजी के ऊपर, मेरे को चार्ट ओपन करने दो अपना। देखो राजेश सर ये स्ट्रेटेजी है, दिख रहा है आपको?
Hello Rajesh sir,
Yes sir.
Strategy है, इंडिकेटर कौन कौन से यूज होंगे फटाफट लिख लो आप। इंडिकेटर में डालना है आपको F P K,
Okay.
F P K डाल दिया आपने,
यस।
इस पे क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद अब मैंने सेटिंग्स क्या क्या की थी मैं भूल गया, आप सेटिंग्स यहाँ से कैमरे में नोट कर लो। ऊपर वाली तीन चार सेटिंग में कुछ चेंजेस किए होंगे, मैंने याद नहीं है मेरे को। ऊपर जो सोर्स है उसको चेंज किया होगा और एक बेस सैम्पलिंग पीरियड को शायद मैंने चेंज किया होगा। देखना राजेश सर आपके चार्ट में क्या आ रहा है सोर्स। हेलो,
एक मिनट सर, ये फिबोनाची वाला ही है ना सर?
ये एफ पी के, ये देखो फिबोनाची कामा सीरीज, ऑथर बता देता हूँ इसका कौन है, एफ पी के ऑथर है डोनोवेन वेल वॉल,
तो मेरे में हाँ, तो फि, फिबोनाची पेरी, फिबोनाची पेरी ना?
यही वाला है, Fibonacci period comma series,
okay.
दोनों डोनोवन वेल इसके इंडिकेटर के निर्माता हैं। मिला नहीं मिला?
हाँ मिला ना सर। तो इसमें सोर्स है हमारा H L C three.
बस ठीक है। अब H L C three डालना है आपको।
हाँ वही है।
बेस सैम्पलिंग पीरियड ट्वेंटी है, वहां पे कितना है
थर्टीन।
तो ट्वेंटी कर दो उसको।
ट्वेंटी कर दिया।
कामा सीरीज नीचे zero point triple six, zero point zero six four five ये सेम रहेगा शायद,
हाँ सेम रहेगा।
बस ठीक है, और कुछ नहीं करना है इसमें, ओके कर देना है आपको। एक और इंडिकेटर डालना है आपको क्यू क्यू ई मोड, इसमें जाओगे लिखोगे क्यू क्यू ई मोड सबसे पहले वाला, मिकेल जीरो जीरो का, नहीं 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 ग्रेस का नहीं, ऊपर वाला M I H के E L zero zero,
ग्लेज, ग्लेज लिखा है वही ना? okay.
ये वाला लेने के बाद इसकी सेटिंग्स में जाओगे आप, आप देख लो सर सेटिंग्स में मैंने कुछ चेंजेस किए हुए हैं, सेटिंग्स भी देख लो एक बार आप इसकी। जल्दी देखो राजेश सर, टाइम खत्म हो रहा है।
हाँ सर देख रहा हूँ।
<laughs> गाइस ये सेटिंग्स आप लोग भी नोट करते रहना। स्क्रीनशॉट चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लेना, रिकॉर्डिंग चाहो तो रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको Bull Bell Academy से। राजेश सर इसका स्क्रीनशॉट ले लो अभी आप, है ना, चेंजेस मत करो, स्क्रीनशॉट ले लो।
हाँ, ले लिया।
हाँ, और नीचे आ जाओ, नी, नीचे वाले का भी ले लो।
हाँ, ले लिया, ले लिया।
ये सब इसमें कुछ चेंजेस किए हैं, कुछ नहीं किए मैंने, ठीक है ना।
Yes sir.
अब मैं भूल गया कि क्या क्या चेंजेस किए हैं मैंने, ठीक है। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है, ये सिर्फ जीबीपी यूएसडी पे काम करेगी, यूरो पे भी काम करेगी, लेकिन अभी के मार्केट में यूरो पे काम नहीं कर रही है, तो सिर्फ अभी जीबीपी यूएसडी के लिए रखना। अब इसमें एंट्री पॉइंट लेना कैसे वो मैं दिखा देता हूँ आपको थोड़ा सा। एंट्री पॉइंट बताऊंगा राजेश सर, एग्जिट वगैरह आप ढूंढना इसके, ठीक है। आप लोगों का होमवर्क रहेगा,
Yes sir.
कुछ मेहनत आपसे भी कराऊंगा, पका पकाया खाना नहीं दूंगा।
Sure sure sir.
देखो दोस्तों, एंट्री पॉइंट बहुत सिंपल है, दो तरह की चीजें हैं। ये बहुत सारी मल्टीपल लाइनें दिख रही होंगी आपको, रेड कलर की लाइन दिख रही होंगी आपको, ये ग्रीन कलर का जोन दिख रहा होगा, ठीक है। इनसे हमें कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो हमें ध्यान देना है कि एक ऐसा कैंडल जो इन सभी लाइनों के ऊपर बंद हो जाए, जैसे यहाँ पे ये बंद हो गया। क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, जाना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ओके.
नीचे जो ये क्यूकी मोड इंडिकेटर है, इसके अंदर ये वाला एरिया अपर बार में ब्लू कलर का होना कंपलसरी है।
कौन सा सर?
नीचे क्यूकी मोड वाला, ये वाला, ये मार्क कर रखा है मैंने, ये ब्लू वाला, ये देखो यहाँ पे ब्लू है ना, ब्लू बार्स हैं,
हाँ हाँ हाँ।
ये ब्लू बार्स होने जरूरी है,
ओके।
ठीक है। अब इस कैंडल के हाई के ऊपर आप बाय कर लोगे, इस कैंडल का हाई है 1.3560।
ओके। ओके।
अच्छा, सेल एंट्री भी समझ लो, अभी बताता हूँ इसके अंदर ये ट्रेड, वापस आता हूँ उसी ट्रेड पे। सेल एंट्री क्या है दोस्तों, जब इन सारी लाइनों के नीचे कोई कैंडल बंद हो जाएगा, कोई कैंडल क्लोज हो जाएगा, उस क्लोज के नीचे हम क्या करेंगे, सेल ले लेंगे।
ओके।
उस क्लोज के नीचे हम क्या ले लेंगे? सेल। लेकिन उस वक्त ये जो क्यू क्यू मोड इंडिकेटर है, ये आपका होना चाहिए रेड कलर का। क्या होना चाहिए सर? रेड कलर का।
रेड कलर का।
अगर रेड कलर का नहीं हुआ तो हम सेल नहीं लेंगे,
यहाँ पे रेड तो नहीं है तो सेल नहीं लेंगे ना?
नहीं लेंगे सर। तो यहाँ पे हमने बाय किया, बाय करने के बाद ये गया sir three five six seven, यानी सात पिप ऊपर गया और उसके बाद ये नीचे गिर गया सौ पिप। गिरने दो, गिरने के बाद देखो हमारे इंडिकेटर ने सेल नहीं दिया। यहाँ पे अगर हम चाहते तो और बाय पोजीशन एवरेज कर सकते थे, ठीक है सर।
ओके।
जब तक ये सेल नहीं देगा तब तक। अब ये देखो यहाँ पे इसने सेल दिया, लेकिन यहाँ पे क्या थे, यहाँ पे ऑलरेडी बाय में चल रहा था, नीचे कोई भी कैंडल नहीं था जब सेल दिया इसने,
ओके।
ऊपर बाय में चलता है। अभी भी हमारा बाय का ट्रेड चलता आ रहा है। हाई कितना लगा दिया, three six zero one. Buy कहाँ था हमारा, थ्री फाइव सिक्स जीरो पे, थ्री फाइव सिक्स जीरो पे बाय था, छत्तीस सौ हाई लगा दिया और अभी भी बाय में चल रहा है। फिर हाई कितना लगाया, थ्री सिक्स थ्री एट। फिर हाई कितना लगाया, three six four three. Continuous buy के अंदर है।
ओके.
अब यहाँ पे देखो क्या हुआ, ये देखो यहाँ पे इसने सेल दिया, सेल दिया सर,
Yes sir.
Again इसने धोखा दिया कि सेल दिया, थोड़ा सा नीचे गया और फिर ये ऊपर भग गया। ऊपर जब भगा, जब यहाँ पे इसने बाय एंट्री दी, लेकिन यहाँ पे हमारा ब्लू नहीं था, यहाँ पे हमारा ब्लू नहीं था क्यू क्यू मोड इंडिकेटर में,
ओके.
तो हमारा अभी भी सेल पोजीशन चल रही है। कहाँ पे शॉर्ट दिया था इसने, थ्री फाइव एट जीरो पे शॉर्ट दिया था। उसके बाद ये सौ पे अगेंस्ट में गया और फिर अभी भी सेल में चल रहा है। देखो कहाँ तक नीचे लाया, थ्री फाइव थ्री एट तक। उसके बाद भी सेल चल रहा है। अब देखो यहाँ पे इसने कोशिश किया है एक ब्लू बनाने की, बाय बनाने की इस कैंडल पे, लेकिन इस कैंडल का हाई नहीं टूटा। अगर इस कैंडल का हाई टूट जाता तो हम बाय में बैठ जाते,
ओके.
ठीक, लेकिन हाई,
Sir कम से कम इस इसका टारगेट क्या होना चाहिए कम से कम?
हाँ बताता हूँ सर अभी, ये पहले एंट्री पॉइंट समझ लो आप। अब इसका हाई अगर टूट जाता तो हम बाय में बैठ जाते सेल तोड़ के, लेकिन हमारी अभी ये बाय नहीं हुआ तो अभी भी हम सेल में बने हुए हैं। थ्री फाइव एट जीरो से शॉर्ट है। देखो लो कितना लगाया है इसने, लो लगाया है इसने थ्री टू सेवन थ्री, तीन सौ पिप का लो लगा दिया।
ठीक है, अब आ जाओ, अब आ जाओ, चलने दो, कहीं हमारा कोई बाय सिग्नल नहीं है, सब सेल में चल रहा है अभी।
ओके।
यहाँ पे देखो इस कैंडल ने यहाँ पे ऊपर की तरफ क्लोज हुआ, ये नीचे ब्लू बार्स, ब्लू बार्स आते ही हम बाय हो जाएँगे। यहाँ पे बाय दिया थ्री थ्री सेवन टू पे, उसके बाद इसने हाई लगाया थ्री फोर वन वन, तीस चालीस पिप का इसने हाई लगा दिया। अब आपके ऊपर है कि आपको कहाँ पे एग्जिट करना है, वो उसके बारे में हम बाद में बात करें। फिर यहाँ पे सिर्फ एंट्री समझ लो अभी आप, ये देखो यहाँ पे सेल दिया, ये जो सेल लेवल था आपका था थ्री थ्री फोर सेवन पे, थ्री थ्री फोर सेवन के बाद कितना लो लगाया थ्री टू जीरो टू, अभी तक सेल में चल रहा है, अभी तक सेल में। फिर यहाँ पे देखो बाय दिया, ये भी बाय।
सर भाई में कौन सा बात देखना है?
एक तो बार ये देखना है कि एक कोई भी कैंडल चारों लाइन के ऊपर बंद हो जाए।
हाँ वो क्लोजिंग वो तो समझ में आ गया।
ये क्यू क्यू मोड वाला, ये क्यू क्यू मोड वाला ब्लू बार, ये ब्लू बार नजर आ रहे होंगे आपको।
ओके हाँ।
एक, एक ये व्हाइट बार नजर आ रहे होंगे। व्हाइट बार पे कुछ काम नहीं करना है, या तो ब्लू बार पे काम करना है या रेड बार पे काम करना है।
ओके रेड में सेल और ब्लू में अ, से बाय और क्लोजिंग देना जरूरी है दोनों केस में।
या ब्लू में बाय, ब्लू में बाय, क्लोजिंग देना जरूरी है ऊपर के, ठीक है।
पंद्रह मिनट के चार्ट पे।
यस, पंद्रह चार्ट पे ये थ्री वन सेवन जीरो पे इसने बाय कराया और उसके बाद देखो कितना गया थ्री वन नाइन जीरो, बीस पिप, और यहाँ पे थ्री वन नाइन फोर, चौबीस पिप टोटल गया।
ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट कराया थ्री वन फोर वन पे। अब मान के चलो ये चौबीस पिप में आपने पचास पिप का टारगेट रखा और ये चौबीस पिप से पलट गया नीचे, ठीक है सर। और यहाँ पे इसने सेल Entry करा दी थ्री वन फोर वन पे, यानी पचास पिप के स्टॉप लॉस पे आप निकल गए बाहर।
Yes sir.
लेकिन उसके बाद आपने जब सेल एंट्री करी तो उसके बाद देखो कितना बड़ा मूवमेंट आपको मिला, थ्री वन फोर वन से सौ डेढ़ सौ पिप का मूवमेंट मिल गया आपको, ठीक है। डेढ़ सौ पिप का मूवमेंट मिल गया तो आपका पुराना लॉस भी कवर और नए लॉस में, नए ट्रेड में भी प्रॉफिट आ गया आपको। फिर इसने यहाँ पे बाय दिया इस कैंडल पे, ये ब्लू बार, ये ब्लू हिस्टोग्राम, यहाँ पे बाय दिया थ्री जीरो सेवन जीरो पे, और थ्री जीरो से सेवन जीरो से ये देखो बाय कंटिन्यूस बत्तीस सौ हो गया, अभी तक बाय में चल रहा है, अभी तक बाय में चल रहा है, थ्री जीरो सेवन जीरो से अभी तक बाय में चल रहा है। समझ में आई sir, Rajesh sir?
Yes yes sir yes sir. कम से कम 200 ज्यादा से ज्यादा 400 का मूवमेंट है।
अच्छा लगा इंडिकेटर है, लेकिन अपने को इसमें स्कैल्पिंग करनी है। किस तरीके से स्कैल्पिंग कर सकते हो आप? अपन को ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। जैसे एंट्री लिया, वहाँ से दस से पंद्रह पिप मिल गए, बीस पिप मिल गए, एग्जिट। फिर नीचे के लेवल पे यहाँ पे आ गया, इस जोन पे मूविंग, ये सपोज मूविंग एवरेज है सारी, ठीक है। इस मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, फिर बाय, जब तक ये बाय में चल रहा है और जैसे लोअर लेवल पे आता है प्राइजेस, तो यहाँ डिप पे आपको बाय करना है।
हम्म।
ओके।
ठीक है, जब जब ये डिप मिलेगा बाय करते रहो, जैसे यहाँ पे डिप मिला आज, यहाँ पे डिप मिला तो ये बाय करते रहो, तो ये आपको अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, एक्स्ट्रा अपॉर्चुनिटी।
मतलब वो हर दिन दो तीन एंट्री तो कम से कम देगा वो।
आराम से, आराम से, जबरदस्त। देखो जो मैंने बता रहा हूँ ना, सब में लूप होल्स हैं, सब में पचास तरीके हैं कमाने के, डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से कमाते हो। यह शोएब शेख जी, ये सिर्फ जीबीपी यूएसडी में काम करेगा और करेंसी पेयर में भी काम कर सकता है। आपको ढूंढ के निकालना है कि किस किस करेंसी पेयर पे काम करेगा। मैंने सिर्फ आपको स्ट्रेटेजी दी है, अब मैं आपको ये नहीं बता सकता कि किस करेंसी पेयर पे कितने पिप हैं, हर चीज मैं आपको फ्री में नहीं दूंगा यहाँ पर। आप समझो बात को, मेरी भी लिमिटेशंस है, मैं इतना दे रहा हूँ ये भी बहुत बड़ी बात है। आप लोगों का मेहनत करनी है, रास्ता दिखा दिया मैंने आप लोगों को, अब इस पे आगे चल के आपको मेहनत करनी है कि किस किस करेंसी पेयर पे काम करेगा, कितने पिप के लिए काम करेगा, कितना टारगेट है। तो ये भी मैंने आपको ढूंढ के निकाल के बताया है, ये भी आप मानो कि बहुत बड़ी चीज बताई है मैंने आपको।
सर जीबीपी यूएसडी में 3031 पर मैंने सेल किया है, तो अभी क्या करें, उसको एग्जिट करें या?
सर अगर ये बत्तीस सौ के ऊपर बंद हो गया ना आज, या दो घंटे का कैंडल, तो एग्जिट कर जाना या फिर अपनी पोजीशन हेज में डाल देना, जो भी करना है, स्टॉप लॉस ले लेना या जो भी करना है, तैतीस सौ तक जाएगा जाएगा ही।
आज? ओके।
हाँ, चाहे डबल से क्वांटिटी बाय कर लेना, सारा लॉस कवर हो जाएगा आपका।
ओके।
ऐसे मान के चलो जीरो पॉइंट जीरो फाइव बेच रखा है तो जीरो पॉइंट वन जीरो बाय करना, फिर वहां से पचास फिर नीचे आता है आपके बाइंग लेवल से, फिर जीरो पॉइंट जीरो फाइव और बाय कर लेना,
ओके।
ठीक है ना। और फिर तैतीस सौ जाए तो सारा उड़ा देना, सब लॉस कवर है आपका।
Okay sir.
ठीक है गाइस, तो ये स्ट्रेटेजी आपकी खाली, अ, जीबीपी यूएसडी पे है, गोल्ड पे भी काम करेगी, लेकिन आपको बच्चों की तरह मैं नहीं सिखा पाऊंगा गोल्ड पे कैसे काम करेगी, आपको खुद को अपना दिमाग लगाना पड़ेगा इसके ऊपर।
सर वो पाँच मिनट।
हाँ जी, हेलो जी राजेश सर, कुछ बोल रहे हैं आप? आप इसका टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो, आप तीन मिनट भी कर सकते हो, उसमें आपको बहुत सारी एंट्री मिलेंगी, वेबसाइट्स भी मिलेंगे आपको, ठीक है ना। पांच मिनट भी कर सकते हो। ये आपको अब ये आपका काम है दोस्तों टेस्टिंग करने का कि सर ने स्ट्रेटेजी बता दी, अब इसमें हम और चेंजेस क्या-क्या कर सकते हैं, अपने पर्पज से कैसे सॉल्व कर सकते हैं इसको, ये आपका काम है। आप ठीक है गाइस, दो मिनट रह गए हैं हमारे पास, हम इस मीटिंग को ओवर करते हैं। अगर आपके पास कोई क्वेरीज है, मैं थर्टी सेकंड्स तक आपकी क्वेरीज को वेट करूँगा। अगर कोई क्वेरीज नहीं आएगी तो मैं यही समझूँगा कि आप लोगों को समझ में आ गया है। राजेश सर,
यस सर, अच्छी है ये स्ट्रेटजी है, बढ़िया लगी सर।
स्ट्रेटेजी सारी बढ़िया है सर, आप किसी पे भी काम कर लो, सब पे पैसा मिलेगा। स्टॉप लॉस जरूर फॉलो कर, stop loss should be there.
Yes sir.
Stop loss नहीं होगा तो दिक्कत है। स्ट्रेटेजी की खास बात है ना, ट्रेंड बता देता है आपको, ये ट्रेंड बता देगा आपको। ट्रेंड के अंदर अगर आपको डाउनफॉल मिलता है तो डरने की जरूरत नहीं, जब तक तेजी का ट्रेंड है, और बाय कर लो, और बाय कर लो। Thank you Shoaib ji, thank you Vatsal, thank you Vinay Patel sir.
Sir वो कैमरिला भी बहुत अच्छा है, मतलब आपकी स्ट्रेटजी मतलब कौन सी अच्छी है?
ये कैमरेला तो नाइन्टी परसेंट है सर।
हाँ वो मतलब कौन सी अच्छी है वो ढूंढना मुश्किल है।
हाँ वो तो नाइन्टी परसेंट है सर, कैमरेला तो मेरी one of the favourite strategy है।
<laughs>
और इन सबको थोड़ा बहुत मिला लोगे ना, एक ही एक ही स्क्रीन पे तीन चार चार्ट लगा लोगे तो बहुत शानदार रिटर्न रिजल्ट निकलने चालू हो जाएँगे आप।
सर लगेगा नहीं ना एक स्क्रीन पे तीन चार चार्ट।
लगेगा नहीं, प्रीमियम लेना पड़ेगा आपको।
हम्म।
चलो दोस्तों, एक मिनट से कम है, कभी बंद हो जाएगा।
और सर वो सिंपल मूविंग एवरेज वाला है ना, वो वन, वन एटी और थ्री सिक्सटी फाइव, वो तो जबरदस्त काम कर रहा है सर।
हाँ हाँ
वो उसमें मतलब बाय का सिग्नल आप देखो या सेल का सिग्नल देखो, मतलब जब मिल जाता है ना तभी आपको उसको पता चलता है कि उसकी क्या मतलब वैल्यू है।
चलो बहुत बढ़िया। हम्म, thank you guys, thank you Jaideep ji, power of FX, Vatsal, Vatsal तो फेवरेट है स्टॉकेस्टिक में, मतलब
रा, रा, राजेश जी
यस सर.
अलग अलग फॉर्मूला लगाना हो तो अलग अलग क्या बोलते हैं उसे? ब्राउजर अलग अलग यूज कर लो आप।
हम्म, ये भी तरीका अच्छा है।
मोजिला फायरफॉक्स
हाँ हम्म,
ओपेरा
Okay, thank you very much.
हाँ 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 हाँ, ये भी, ये भी अच्छा आइडिया दिया सर ने कि अलग-अलग ब्राउजर पे आप लॉगिन करोगे, तीन चार ब्राउजर पे।
वगैरह कोई भी अलग अलग ब्राउजर यूज कर लो तो हो, हो सकता है।